हाय फ्रेंड्स, आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल पे देखा होगा, ज़्यादातर वीडियो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर के केक की है तो ये भी स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का ही केक है। लेकिन फ्रेंड्स, मैं वीडियो भले स्ट्रॉबेरी फ्लेवर के केक के लाती हूँ, लेकिन कभी भी उसको सीधा नहीं बनाती हूँ। मतलब सीधा मतलब कोई ना कोई ट्विस्ट के साथ मेरा केक होता है। कभी कभी केक को कट करके बनाती हूँ तो कभी कभी बिगड़े हुए केक को सुधारती हूँ। तो ये भी कुछ ऐसा ही केक है। मतलब ये केक लो बजट केक है। तो चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने छः इंच की टिन को एक बटर पेपर पे रख दिया है और उसके ऊपर देखिए मैंने ऐसे निशान बना लिए हैं। अभी हम इसको कट कर लेंगे। ये बटर पेपर आपको किसी भी बेकरी शॉप में इजीली मिल जाएगा। अगर आपको ये नहीं मिलता है तो आप इसकी जगह प्लेन जेरोक्स पेपर का यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो फिर मैंने जो कॉफ़ी फ्लेवर का केक बनाया था उसमें मैंने मैदे से डस्ट करके केक टिन को रेडी किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने लिया है प्रीमिक्स। तो ये एक कप भर के प्रीमिक्स है। इसमें डाल देंगे एक चम्मच जितना तेल, दो तीन ड्रॉप इसेंस और डाल देंगे एक drop pink gel colour. Essence होता क्या है तो मैं आप लोग को बता दूँ, आप लोग pineapple flavour, strawberry flavour, butterscotch flavour का जो केक बनाते हैं उसमें इसेंस मतलब फ्लेवर होता है, तो आपको उसमें वो फ्लेवर्स डालना पड़ता है, उसी को कहते हैं इसेंस। देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका स्मूथ सा बैटर बना लिया है। तो आपको ये बैटर को हमेशा ऐसे ही बनाना होता है। अगर आपने इसको एकदम लिक्विड ही बना दिया तो इसका स्पंज अच्छे से बेक नहीं होगा। अगर बेक हो भी गया तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा केक को बेक करने के लिए। ना ज़्यादा गाढ़ा हो ना ज़्यादा ठीक हो हमारा केक का बैटर, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब देखिए इस बैटर को मैंने टिन में डाल दिया है और इस टिन को हम टैप करने बेक करने रख देंगे। तो देखिए टैप कर कर बेक करने रख देंगे और इसको हमें थर्टी फाइव मिनट्स तक बेक करना है। तब तक हम बना लेंगे क्रीम। तो देखिए यहाँ पर मैंने ली है क्रीम ट्रोपोलाइट की और देखिए इसमें मैं पूरी क्रीम डाल दूँगी। इसमें एक कप से थोड़ी कम ही क्रीम है क्योंकि हमारा ऑर्डर ही कुछ ऐसा है। तो देखिए यहाँ पर मैंने पूरे बॉक्स को फाड़ के इसमें पूरी क्रीम डाल दी है और देखिए अभी हम इसको कर लेंगे बीट। तो देखिए यहाँ पर मैंने क्रीम को बीट कर लिया है और उसमें मैंने डाला है एक ड्रॉप पिंक जेल कलर और उसको देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए मुझे कम मतलब मुझे थोड़ा सा लाइट कलर लग रहा है तो इसमें मैं एक ड्रॉप और डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फ्रेंड्स अभी थोड़ा गर्मी का मौसम है तो आप क्रीम में प्लीज़ जेल कलर का ही यूज़ कीजिएगा। अगर लिक्विड कलर डाल दिया तो क्रीम मेल्ट हो सकती है। देखिए यहाँ पर हमारी क्रीम रेडी है। देखिए अभी मैं यहाँ पर लूँगी स्ट्रॉबेरी का क्रश और इसमें मैं डाल दूँगी पानी और इसका हम बना लेंगे स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का सिरप। और देखिए यहाँ पर अभी हमारा केक बेक होके रेडी है। तो देखिए इसको बराबर थर्टी फाइव मिनट्स ही लगे हैं बेक होने के लिए। देखिए कितना अच्छा स्पंज बेक हुआ है। अभी हम इसको टिन से निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स इस बात का ध्यान रखिएगा कि केक को कभी भी गरम मतलब गरम केक को टिन से मत निकालिएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने टिन से केक को निकाल लिया है। देखिए कितना अच्छा स्पंज बेक हुआ है और हाइट भी कितनी अच्छी आई है केक की। देखिए कितना सॉफ्ट बना है। तो अब हम इसको कर लेंगे कट। तो देखिए यहाँ पर मैंने ली है ब्रेड नाइफ और उससे हम कर लेंगे केक को कट। तो यहाँ पर मैंने केक की दो लेयर्स कट करनी है। तो देखिए यहाँ पर मैंने सिर्फ दो लेयर में ही केक को कट किया है।
और देखिए केक कट होने के बाद देखिए कितना अच्छा स्पंज बना है। देखिए यहाँ पर हमने केक की दोनों लेयर को कट कर लिया है। तो फ्रेंड्स ये लो बजट का केक है, इसलिए मैंने इसकी दो लेयर में कटिंग की है। और अभी यहाँ पर मैंने लिया है केक बेस और इसके ऊपर मैं रख दूँगी केक के ऊपर वाली लेयर। लेकिन सबसे पहले हमें इस लेयर को कट करना है, क्योंकि हमें इसको स्ट्रॉबेरी सिरप से सोप करना है तो ये ऐसे सोप नहीं होगी तो इसलिए हमें इसको कट करना होगा। देखिए यहाँ पर मैंने सिर्फ ऊपर की जो चिकनी वाली लेयर थी उसको ही कट किया है। और देखिए अभी हम कर लेंगे इसको स्ट्रॉबेरी से सिरप से सोप। और देखिए सोप करने के बाद मैं इसके ऊपर डाल दूँगी क्रीम और उसको भी अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी। फ्रेंड्स आप लोगों ने बेकरी पे देखा होगा कि ढाई सौ रुपये में सिर्फ वैनिला फ्लेवर का केक मिलता है या फिर वो भी बहुत महंगा मिलता है और चॉकलेट तो उससे भी ज़्यादा महंगा मिलता है। और चॉकलेट का प्राइस जो है वो चार से साढ़े चार सौ रुपये तक चला जाता है। लेकिन यहाँ पर चॉकलेट फ्लेवर हो, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर हो या फिर कौन सा भी फ्लेवर हो, मैं सिर्फ ढाई सौ रुपये में ही हाफ के जी का केक देती हूँ। लेकिन ये केक उससे भी बहुत कम बजट में है, मतलब ये केक सिर्फ दो सौ रुपये में है। तो कस्टमर कहने लगे कि हमें सिर्फ और सिर्फ दो सौ रुपये में केक चाहिए। तो मुझे केक दो सौ रुपये में बनाना पड़ा क्योंकि मैंने बहुत दिनों से यूट्यूब चैनल पे वीडियो नहीं अपलोड किया था। तो देखिए मैंने बातों बातों में दोनों लेयर को बना लिया है। और देखिए यहाँ पर मैंने केक के ऊपर की जो बटर पेपर है उसको निकाल लिया है। और देखिए कितनी इजीली बटर पेपर निकल चुकी है। इसको भी कर लेंगे स्ट्रॉबेरी सिरप से सोप, कर लेंगे केक की क्रम कोटिंग। तो फ्रेंड्स मैं आप लोग को बताती हूँ तब तक कि ये केक मैंने दो सौ रुपये में सेल तो कर दिया, लेकिन ये केक इतना बड़ा लग रहा था कि मुझे ये केक को दो सौ रुपये में सेल करने का जी ही नहीं कर रहा था। लेकिन अभी मैंने कह दिया था कि वो दे दूँगी तो इसलिए मुझे देना पड़ा, क्योंकि हमारी वजह से किसी का सेलिब्रेशन नहीं रुकना चाहिए, तो मैंने इसलिए बना दिया कि कोई नहीं। और देखिए यहाँ पर मैंने एक पाइपिंग बैग में ली है वाइट कलर की क्रीम और इस पाइपिंग बैग की हेल्प से मैं पूरे केक को क्रीम से कवर कर दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स आप लोगों को मैं बता देती हूँ, जो बेकरी पे जो सादे केक मिलते हैं मतलब बटर क्रीम केक, वो आइस केक से सस्ते होते हैं। फ्रेंड्स हम होम बेकर के साथ ना हमेशा ऐसा ही होता है, अगर हम सस्ते केक देते हैं तो कस्टमर चाहते हैं कि उससे भी सस्ता दो, महंगा देते हैं तो कहते हैं कि बहुत महंगा देती हो, बेकरी में सस्ते मिलते हैं। क्योंकि वो लोग सिर्फ बटर क्रीम के रेट देखते हैं कि वो केक सस्ते होते हैं, लेकिन वो लोग आइस केक की रेट नहीं देखते कि वो केक कितने महंगे होते हैं। लेकिन अभी क्या कर सकते हैं। देखिए बातों बातों में मैंने केक के ऊपर क्रीम लगा दी है। अभी मैं क्या करूँगी, स्क्रैपर के हेल्प से साइड्स को देखिए मैं क्लीन कर लूँगी। अगर आप लोगों को फिनिशिंग करने में प्रॉब्लम आती है कि हमसे बराबर फिनिशिंग नहीं होती है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए ही है। तो मैं आप लोगों को बताऊंगी आज कि अगर आप लोगों से बराबर फिनिशिंग नहीं होती है तो आप क्या कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने लिया है स्क्रैपर, लेकिन एक जिगजैग का स्क्रैपर है, आप इसे कोम स्क्रैपर भी कह सकते हैं। तो देखिए अभी मैं क्या कर लूँगी, स्क्रैपर से देखिए साइड्स में ऐसे डिज़ाइन बना लूँगी और ऊपर भी मैं ऐसे ही डिज़ाइन बनाऊँगी।
लेकिन फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन तो मैंने बना ली, लेकिन मुझे कुछ अच्छी नहीं लग रही थी, तो मैंने सारी डिज़ाइन को मिटा दिया। और मैंने क्या किया, जो सिलिकॉन का ब्रश होता है, मैंने उस ब्रश से इसके ऊपर डिज़ाइन बनाई। तो देखिए कितनी अच्छी लग रही थी, मुझे तो बहुत पसंद आई, तो इसलिए मैंने इसी को रहने दिया। अब देखिए एक पाइपिंग बैग में मैंने पिंक कलर की क्रीम ली है और उसमें मैंने डाल दिया नोज़ल। और फ्रेंड्स, नोज़ल ना मैं आज ही लेके आई थी, तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों के साथ ना बहुत जल्दी शेयर करने वाली हूँ कि मेरे पास कितने नोज़ल्स है और उससे डिज़ाइन कैसी बनती है, क्योंकि मैंने अभी तक आप लोगों के साथ शेयर नहीं किया है कि मेरे पास कितने नोज़ल्स है। तो प्लीज़ आपको उस वीडियो का थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, इस केक के ऊपर ना मैंने सिंपल ही डिज़ाइन बनाई है, क्योंकि ये केक बहुत लो बजट तो था ही, लेकिन मेरे पास क्रीम भी कम बची थी, तो इसलिए मैंने जैसी डिज़ाइन बनी वैसी बना दी, लेकिन बहुत अच्छी बनाई है। तो देखिए अभी मैं क्या कर लूँगी, इसके साइड्स में और ऐसी डिज़ाइन बनाऊँगी, क्योंकि वहाँ पर मुझे खाली खाली लग रहा था। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने क्रीम जितनी ली थी उतनी सारी ख़त्म हो चुकी थी, जो पाइपिंग बैग में क्रीम है बस उतनी ही बची थी। तो मैंने क्या किया, उसी नोज़ल से साइड्स में ना बॉर्डर बना दी। तो देखिए यहाँ पर मैं अभी बना दूँगी बॉर्डर। तो देखिए अब जो बॉर्डर तो मैंने बना दी, लेकिन पूरी नहीं बनी, सिर्फ आधी ही बनी, क्योंकि तभी मेरी क्रीम ख़त्म हो चुकी थी। मतलब बहुत क्रीम कम थी मेरी पाइपिंग बैग में, तो उससे पूरी डिज़ाइन नहीं बन सकती थी, तो इसलिए मैंने पूरी डिज़ाइन को निकाल दिया साइड्स की। और फ्रेंड्स, इस क्रीम को मैंने छोटे नोज़ल में डाला, क्योंकि ये नोज़ल बड़ा भी था और उससे जो डिज़ाइन मैंने बनाई थी वो बहुत बड़ी लग रही थी। तो देखिए अभी मैंने छोटे नोज़ल से साइड्स में बॉर्डर बना दी है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और देखिए डिज़ाइन बनने के बाद मैंने लिए यहाँ पर सिल्वर कलर के स्प्रिंकल्स। और देखिए स्प्रिंकल्स को मैं ना जो डिज़ाइन मैंने बनाई थी उसके ऊपर रख दूँगी ऐसे, और साइड्स में भी थोड़े डाल दूँगी। और देखिए केक कितना अच्छा बना है। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। लेकिन अभी तक वीडियो ख़त्म नहीं हुआ है। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक बॉक्स बना लिया है केक का, और देखिए इसके ऊपर मैंने बर्थडे टैग और नाइफ को रख दी, चिपका दिया है। और अभी इसके अंदर रख दूँगी मैं केक को। तो देखिए अभी केक को रखने के बाद मैं इसके ऊपर लगा दूँगी बर्थडे टैग। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा था ये केक। आप लोगों को ये केक कैसा लगा मुझे प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और देखिए अभी केक बॉक्स को हम बंद कर देंगे और यहाँ पर आपको टेप लगाना होता है। अगर आप लोगों को मेरा आज का वीडियो अच्छा लगे और केक अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।